जय जोहार दोस्तों, आज मैं एक और मशरूम की सब्ज़ी लेके आ गई हूँ और यह मशरूम जो है jam futtu बोलते हैं इसको और ये जंगली मशरूम भी बोल सकते हो। इसकी सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट लगती है और बहुत जल्दी पक जाती है, ये बहुत ही अच्छी लगती है टेस्ट में। तो आइए इसकी रेसिपी कैसे बनाई है मैंने आ, बताती हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पर देखिए, ये मार्केट से ली हुई रंग बिरंगी फूल की तरह दिख रही है। ये फूल नहीं मशरूम है, जिसे jam futtu बोलते हैं हमारे बस्तर में। आप लोग की तरफ भी निकलती है और आप लोग कौन से नाम से इसे जानते हैं कमेंट में बताइएगा। तो देखिए, ये इस तरीके से लाल, पीला, काला, बैंगनी, सफ़ेद हर कलर का होता है। तो एक दिन पहले ही शाम को लेकर आए थे। तो यहाँ पर मैं धोने का नहीं दिखा रही हूँ। तो इसे देखिए अच्छे से साफ़ सुथरा धो करके फिर मैं इसे काट रही हूँ। चाहे तो इस तरीके से हाथ से भी तोड़ सकते हो या फिर चक्कू से काट लीजिए। और एकदम छोटा-छोटा नहीं काटना है क्योंकि ये एकदम गल जाता है पकाते वक्त, इसलिए मैं थोड़ा बड़ा ही काट रही हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से, और चेक कर लीजिए कीड़ा वगैरह तो नहीं है, क्योंकि जो इसकी डंडी है ना उसमें ही कीड़ा वीड़ा रहता है। तो देख देख कर ही काटिए जब भी बनाते हो तो। तो इस तरीके से देखिए मैं काट रही हूँ और चेक कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कीड़ा वीड़ा कुछ नहीं है। और धोते समय भी देखिए कीड़ा वीड़ा रहता है तो उसे फेंक दीजिए, अच्छा वाला को ही बनाइए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा मशरूम मिलता है हमारे jagdalpur के मार्केट में। मैं और भी मशरूम की रेसिपी शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। इसकी रेसिपी मैंने शेयर नहीं की थी तो इसीलिए आज इसको बना रही हूँ। तो मैंने शेयर करना सोचा तो आज शेयर कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से काट ली हूँ मैं, आइए बनाते हैं। और इसके अलावा मैंने और क्या क्या ली है, यहाँ सूखे मसाले में धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, मिर्ची पाउडर और हल्दी का पाउडर ले ली हूँ। तो एक एक चम्मच जितना ली हूँ और मिर्ची का आधा चम्मच ली हूँ, मिर्ची बहुत तेज़ वाली है। अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट ले ली हूँ और प्याज काट के ले ली हूँ, हरी मिर्ची काट के ले ली हूँ, स्वाद अनुसार ले लीजिए। दो टमाटर को मैं पीस ली हूँ। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गैस जला दी है मैंने, कढ़ाई भी रख दी है और मिट्टी की कढ़ाई में बना रही हूँ। इसमें बहुत टेस्टी लगती है कोई भी सब्जी हो। दो बड़े चम्मच जितना मैं सरसों का तेल डाल दी और तेल गर्म हो गई है तो सबसे पहले जीरा डाल दी। आप चाहे तो तेज़ पत्ता वगैरह भी डाल सकते हो। उसके बाद जीरा हो गया था अच्छा खासा तो प्याज और हरी मिर्ची डाल दी और इसे भी अच्छे से भून लेंगे। एकदम अच्छे से इसे भून लेना है, इसका कच्चापन दूर हो जाए उतना हमको प्याज हरी मिर्ची को भून लेना है। आप दालचीनी की लकड़ी वगैरह भी डाल सकते हो। यहाँ पर मैं लहसुन, अदरक और प्याज का पेस्ट डाल दी हूँ और इसे भी अच्छे से भून लेंगे। एकदम अच्छे से भून लेना है हमको।
और इससे पहले मैंने बोड़ा की रेसिपी शेयर की है, आप लोगों ने नहीं देखी तो प्लीज़ देखिएगा। और यहाँ पर देखिए अच्छे से सारी चीज़ें भून गई है, सूखे मसाले डाल दी मैंने। वही बेसिक मसाले जो मैंने आपको दिखाए थे वो सारी मसाले को मैंने डाल दिया है। अच्छे से भून लेंगे और अभी मैं नमक नहीं डाली हूँ, सारी चीज़ें अच्छे से भून जाए लास्ट में डालूँगी। तो देखिए ये अच्छे से भून गया है, अब टमाटर भी डाल दूँगी क्योंकि इस सब्ज़ी में मैं पहले टमाटर डाल देती हूँ क्योंकि जो ये वाली मशरूम है ना बहुत जल्दी गल जाती है, बिल्कुल टाइम नहीं लेती, तो इसीलिए टमाटर भी अच्छे से मैं भून ले रही हूँ यहाँ पर। तो टमाटर को अच्छे से भून लेंगे। और आप चाहे तो यदि आपको लाल कलर चाहिए तो कश्मीरी लाल मिर्च डालिए, मैं नहीं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, ऐसे ही सिंपल सादा बना रही हूँ। और देखिए टमाटर सारी चीज़ें अच्छे से भून गई है तो मशरूम जो काट के रखी थी ना उसे भी डाल दिए। और बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम। और यहाँ पर मैं बिल्कुल पानी का यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि इस मशरूम से खुद का अपना पानी होता है तो हमको पानी डालने का ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। और मैं इसमें मतलब इमली नहीं डाल रही हूँ, कई लोग इमली भी डालते हैं इस वाली सब्ज़ी में, मैं टमाटर का ही यूज़ की हूँ। और बस इसे अच्छे से पका लेंगे और ढक कर नहीं पकाऊंगी, एकदम जल्दी गल जाता है इसीलिए। तो यहाँ नमक भी डाल दी हूँ, नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जो थोड़ा बहुत बचा होगा ना पकने के लिए वो भी एकदम अच्छे से पक जाएगी, नमक डालने के बाद पक जाती है क्योंकि। तो यहाँ पर देखिए इसे पकने देती हूँ मैं। यहाँ पर हमारी मशरूम की सब्ज़ी देखिए कितनी कम हो गई है पक के और अपनी ही पानी से ये पक चुकी है। तो ये बिल्कुल टाइम नहीं लेती, बिल्कुल जल्दी बन जाती है। आप लोग की तरफ भी मिलती है तो आप लोग भी बनाइए, क्या आप लोग की तरफ मिलती है? मिलती होगी तो कमेंट में बताइए आप लोग इसे कौन से नाम से जानते हैं इस मशरूम को। हमारे तरफ तो जाम मशरूम बोलते हैं, आपकी तरफ कौन सा मशरूम बोलते हैं ज़रूर से कमेंट में बताइएगा। चलिए सब्ज़ी पक गई है, हरा धनिया का पत्ता डाल देते हैं, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे सब्जी में ताकि धनिया का जो स्वाद है ना अच्छे से सब्जी में मिक्स हो जाए। और प्लीज़ आप लोग लाइक नहीं करते हो, प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए। और वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है तो शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और लोग भी इस रेसिपी का फ़ायदा उठा सके, क्योंकि कई लोग नहीं जानते, उनके आसपास अच्छा मशरूम होता है लेकिन वो फालतू चीज़ें समझकर कभी नहीं खाते, तो इस video को देखकर वो बनाएंगे और खाएंगे भी। तो यहाँ पर गैस बंद कर दी हूँ। चलिए अब एक प्लेट में मैं निकाल लेती हूँ। आप गर्मा गर्म इसे रोटी चावल कुछ के साथ भी खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। और video थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू video डालूँ, न्यू रेसिपी डालूँ, उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँचे।
और हमारे बस्तर से देख रहे हैं तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा ताकि हमारी बस्तर की रेसिपी आगे बढ़ सके और इसका फ़ायदा सब लोग उठा सके। तो ऐसी ही अच्छी अच्छी टेस्टी सरल सी रेसिपी आप लोग के बीच लेकर आती रहूँगी। तो आज के लिए इतना ही। जल्द मिलती हूँ एक टेस्टी सी रेसिपी के साथ किसी नई video में। तब तक के लिए जय भारत, जय छत्तीसगढ़, जय बस्तर।